पैर के तल्बों की मालिश करने से मिलते हैं ये 5 फाइदे, जाने आयूरवेद के अनुसार कौन से तेल से करे मालिश सिर की मालिश तो हम सभी करते ही हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं पैरों के तल्बों की मालिश करने से भी कई फाइदे मिलते हैं, दिन भर की ठकान, अनिद तल्बों की मालिश करने से कही रोग भी दूर होते हैं। तल्बों की मालिश जरूर करें। इससे आपकी ठकान दूर होगी, तनाव कम होगा और बहुत अच्छी नींद आएगी। जरूर करें। जरूर के दर्द में आराम पैरों के तल्बों की मालिश करने से हमें मानसिक के साथ ही शारीरिक लाब भी मिलते हैं। जी हाँ, रोजाना रात को सोते समय तल्बों की मालिश करने से जोड़ों के दर्द में भी आराम मिलता है। इससे शरीर में बलद सकुलेशन बढ़ता है, नसों को आराम मिलता है और जोड़ों का दर्द कम होता है। बलद सकुलेशन बढ़ेगा आयूरवेग में बलद सकुलेशन बढ़ाने का सबसे अच्छा उपाई शरीर की मालिश करना है। हम सभी सिर, हाथ पैरों की मालिश तो करते हैं, लेकिन तल्बों को भूल जाते हैं। जबकि तल्बों की मालिश करने से पूरे शरीर का बलद फ्लो बहतर होता है। Blood circulation में सुधार करने के लिए पैरों के तल्बों की मालिश आपको जरूर करनी चाहिए महिलाओं के लिए फाइदे मन पैरों के तल्बों की मालिश हर किसी को करनी चाहिए लेकिन महिलाओं को तल्बों की मालिश करने से periods के दर्द में आराम मिलता है साथ ही इससे तनाव, ठकान भी कम होता है महिलाओं को अपनी तमाम समस्याओं से राहत पाने के लिए तल्बों की मालिश जरूर करनी चाहिए तल्बों की मालिश के लिए तेल पैरों के तल्बों की मालिश करने के लिए आपको सही तेल का चुनाफ करना बहुत जरूरी है आयूरवेद में तेल के तेल ही एहम भूमिका है इससे शरीर की मालिश करने से कई समस्याएं दूर होती है लेकिन पैरों के तल्बों की मालिश करने के लिए सरसों का तेल काफी फाइदेमंद होता है सरसों के तेल से तल्बों की मालिश करने से कई समस्याएं दूर होती है आप चाहें तो घी से भी रात को सोते समय अपने तल्बों की मालिश कर सकते हैं कैसे करें तलबों की मालिश, तलबों की मालिश करने के लिए सबसे पहले पैरों, तलबों को अच्छी तरह से गुनगुने पानी से धोलें. अब पैरों और तलबों को किसी कपड़े या तॉलिये से अच्छी तरह से पोच लें. इसके बाद तेल को हलका गुनगुना कर लें अपने दोनों पैरों के तलबों पर लगा लें. अब हाथों से तलबों की मालिश करें. त्वचा धीरे धीरे तेल को अफशोशित कर लेगी, तब तक पैरों को जमिन में रखने से बचें. आप भी अपने पैरों के तलबों की मालिश कर सकते हैं. लेकिन आपको अपनी प्रक प्रिती को ध्यान में रखकर ही तेल का चुनाव करना चाहिए.